Hello everyone, this is third video lecture for class 7 Geography, the Earth's structure and landforms. यानी अर्थ का जो स्ट्रक्चर है उसको और उसके लैंडफॉर्म्स को हम लोग पढ़ रहे थे इस चैप्टर में। मेनली, अ, पिछले वीडियोस में हम लोग पढ़ चुके हैं एनवायरनमेंट के बारे में, फिर चेंजिंग एनवायरनमेंट के बारे में, उसके अलावा स्फीयर ऑफ द अर्थ और then layers of the earth. इसमें हम लोगों ने क्रस्ट, मैंटल और फिर कोर को पढ़े थे। अब नेक्स्ट जो है हम लोग पढ़ेंगे development of the landform, ठीक है ना, of landform. So development of landform को हम लोग देखेंगे और इसमें जो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे वो होगा रॉक टॉपिक्स, ठीक है, रॉक्स। अब देखिए यहाँ पे रॉक्स जो होता है उसका हिंदी मीनिंग होता है क्या, चट्टान, ठीक है ना। क्या इसका हिंदी मीनिंग होगा, इसका हिंदी मीनिंग होगा चट्टान, ठीक है ना। The earth's lithosphere is made up of rocks. Actually lithos in Greek means rock. अब देखिए क्या है कि जो अर्थ का जो लिथोस्फीयर है, जो ऊपरी परत है, जो फर्स्ट लेयर है अर्थ का, वो किस चीज़ से बना हुआ है, रॉक से बना हुआ है, ठीक है ना। या जो लिथोस्फीयर है, जो सॉलिड पार्ट आप देखे होंगे, वो जितने भी सॉलिड पार्ट है उसे लिथोस्फीयर कहते हैं। आपको पता है किस चीज़ से बना हुआ है, रॉक से बना हुआ है। वास्तव में लिथोस का मीनिंग जो होता है ग्रीक में वो क्या होता है, वो रॉक होता है। सो लिथोस्फीयर यानी रॉक का स्फीयर एक तरह से कह सकते हैं। उसके अलावा जो वर्ड रॉक है, ये जैसे ही आप बोलते होंगे तो आपके दिमाग में आता होगा कि ये हार्ड मटेरियल जैसे मार्बल्स, ग्रेनाइट, सैंडस्टोन के बारे में बात हो रही है। लेकिन जो जियो साइंटिस्ट होते हैं, जो भूवैज्ञानिक होते हैं, उनके नज़र में रॉक्स जो है वो सॉफ्ट भी होता है, लूज भी होता है। लूज मटेरियल जैसे उनके नज़र में क्ले, सैंड, ग्रेवल, ग्रेवल को इन हिंदी हम लोग कहते हैं, पता है क्ले मतलब मिट्टी होती है, सैंड का मतलब आपको पता है क्या होता है, सैंड का मतलब होता है जो रेत होते हैं वो, और ग्रेवल का मतलब होता है वही कंकड़, ठीक है ना। सिल्ट का मतलब आपको पता है जो बड़े-बड़े चट्टान के जो टुकड़े होते हैं, काफ़ी महीन पार्टिकल्स जो होते हैं, फाइन पार्टिकल्स के रूप में, महीन कणों के रूप में, that is known as silt, ठीक है ना। इनफैक्ट एवरीथिंग जो कि लिथोस्फीयर को बनाया है वो सभी क्या है, रॉक्स है, किन की नज़र में, जियो साइंटिस्ट के लिए, ठीक है ना। नेक्स्ट देखेंगे, अब देखिए रॉक्स जो होते हैं वो बने होते हैं किन चीज़ों से, मिनरल्स से, ठीक है ना। तो रॉक्स जो होता है वो बना होता है मिनरल से, और मिनरल्स होते हैं खनिज, ठीक है ना। इसका हम लोग आगे डिफाइन करेंगे कि वास्तव में जो इसका हिंदी मीनिंग होता है खनिज, मिनरल्स का। और मिनरल्स होते क्या है, मिनरल्स जो है वो नेचुरली ऑकरिंग केमिकल कंपाउंड होते हैं। ये क्या होते हैं, रासायनिक, है ना, कंपाउंड्स होते हैं, यौगिक होते हैं, ठीक है ना, रासायनिक यौगिक होते हैं। और ये नेचुरली ऑकरिंग होते हैं, यानी ये अपने आप प्राकृतिक ढंग से बनते हैं, ठीक है। अब देखिए जो मिनरल्स हैं वो फेल्डस्पार, क्वार्ट्ज जिन सिलिका होता है, ये कॉमन कंस्टिट्यूएंट्स हैं रॉक्स के, ठीक है ना। मिनरल जो है वैरी करता है कलर में, टेक्सचर में, हार्डनेस में और लस्टर में, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या है, कि इन कलर जैसे इनके रंग जो होते हैं वो क्या है, अलग है। उसके अलावा जो टेक्सचर होते हैं इनके, जो बनावट है वो अलग, इनकी जो कठोरता हार्डनेस होती है वो अलग, फिर लस्टर है ना, वो अलग होते हैं, ठीक है। लस्टर मतलब चमक जो होती है उसकी वो अलग होते हैं, क्लियर है। अब देखिए यहाँ पे क्या है, डायमंड जो होता है वो हार्डेस्ट नोन मिनरल है, यानी अभी तक का जो भी मिनरल हम लोग जानते हैं उनमें सबसे हार्डेस्ट कौन है, वो है डायमंड, हीरे, ठीक है ना। उसके बाद अगर बात करते हैं इवन सम सबस्टांसेस जो होते हैं जैसे हाईलाइट और rock, rock salt, rock salt को आप जानते होंगे, आ, वो उसके ये सब क्या होते हैं, मिनरल्स होते हैं। रॉक साल्ट जो काली काला, काला नमक जो होता है वो, उसके अलावा जो सम रॉक्स होते हैं वो कंटेन करते हैं यूज़फुल मिनरल्स जिससे मेटल वगैरह बनता है, जिसमें आपको है आयरन, कॉपर्स, गोल्ड वगैरह, ये भी एक्सट्रैक्ट किए जाते हैं, उनसे निकाले जाते हैं। अब देखिए these minerals are called ores. तो ये मिनरल्स जो होते हैं जिनसे रॉक्स, आयरन, कॉपर या गोल्ड वगैरह निकलता है, है ना, आयरन, कॉपर या गोल्ड वगैरह निकलता है जिन रॉक से, जिन मिनरल से, वो क्या कहलाते हैं, वो ओर्स कहलाते हैं, ठीक है ना। ओर्स को इन हिंदी कहते हैं अयस्क, ओर्स को हिंदी में कहते हैं अयस्क, ठीक है ना। अब देखिए रॉक्स जैसे मार्बल, ग्रेनाइट, बेसाल्ट और जो सैंडस्टोन होते हैं, ये सब क्या होते हैं, गुड बिल्डिंग मटेरियल होते हैं, ठीक है ना। गुड बिल्डिंग मटेरियल यानी बिल्डिंग निर्माण में इनका काम होता है। उसके अलावा based on how they were formed, rocks जो हैं वो कितने टाइप्स के हो सकते हैं, इग्नियस, सेडिमेंट्री और मेटामॉर्फिक, ये तीन टाइप के हो सकते हैं कि कैसे उनकी रचना हुई है, कैसे वो बने हैं, ठीक है ना। यहाँ पर जो कुछ मेजर कंस्टिट्यूएंट्स हैं रॉक्स का, उसको हम लोग अब देखेंगे, ठीक है। ये देखिए, ये मेन कंस्टिट्यूएंट्स है रॉक्स का, जिनमें आपको पता है कि कौन-कौन शामिल है। इनमें ये आपका हो गया फेल्डस्पार और ये हो गया क्वार्ट्ज, जिसे सिलिका कहते हैं, ठीक है। ये इस तरह के पत्थर आप अक्सर देखे भी होंगे, मेनली ये आपको, अ, दिखा होगा, जो रेलवे ट्रैक होते हैं उस पर ये बिछा होता है। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग टाइप्स ऑफ रॉक को देखेंगे, ठीक है। टाइप्स ऑफ रॉक्स में हम लोग थ्री टाइप्स को पढ़ेंगे रॉक्स के, जिनमें शामिल है आपको इग्नियस रॉक, मेटामॉर्फिक रॉक्स और सेडिमेंट्री रॉक्स, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग इग्नियस रॉक को देखेंगे। इग्नियस रॉक को इन हिंदी कहते हैं आग्नेय चट्टान। क्या कहते हैं? आग्नेय चट्टान कहते हैं, ठीक है ना, आग्नेय। अब देखिए deep below the earth surface rocks in a molten state called magma. अब क्या होता है कि जो अर्थ का सरफेस है उसके नीचे, ठीक है ना, डीप में जो रॉक्स होते हैं वो मोल्टेन स्टेट में रहते हैं, यानी मोल्टेन अवस्था में रहते हैं। मोल्टेन मतलब आपको पता है कि थोड़ा सा जस्ट बिफोर मेल्ट, यानी पूरी तरह से पिघलने से जो पहले का स्टेज हो, स्टेज होता है उस स्टेज में रहते हैं, ठीक है ना, उस अवस्था में ये रहते हैं, जिसे क्या कहते हैं, मैग्मा कहते हैं। और जब मैग्मा कूल्स होता है और सॉलिडिफाइड होता है, यानी ठंडा होकर जब वो धीरे धीरे कठोर बनना शुरू होता है, ठोस बनना शुरू होता है, और it's form a very hard rock known as igneous rocks. तो क्या है कि जब ये ठंडा होकर जब हार्ड रॉक्स के रूप में बनता है तो उसे हम क्या कहते हैं, इग्नियस रॉक कहते हैं, आग्नेय चट्टान कहते हैं। इग्नियस का मतलब होता है ऑफ फायर, ठीक है ना, मीन्स ऑफ फायर मतलब आग, ठीक है ना, आग का। अब देखिए much of the earth crust जो है ये मेड है किससे, इग्नियस रॉक से। इग्नियस रॉक्स जो होते हैं वो क्या कहलाते हैं, प्राइमरी रॉक्स कहलाते हैं, ठीक है ना। इग्नियस रॉक्स जो होते हैं वो प्राइमरी रॉक्स कहलाते हैं। क्यों? क्योंकि ये पहले रॉक्स होते हैं जो बनते हैं अर्थ के क्रस्ट पर सॉलिडिफाई होकर, ठीक है। फिर है इग्नियस रॉक्स जो हैं वो फॉर्म होते हैं इधर सरफेस ऑफ द अर्थ और बिलो इट, या तो सरफेस के ऊपर आकर ये सॉलिडिफाइड होंगे या इसके अंदर नीचे, अ, में ही सॉलिडिफाइड हो जाएँगे कूल होकर। अब देखिए इसको समझने के लिए यहाँ पर इसके टू टाइप्स को हम लोग पढ़ेंगे। जो अर्थ का सरफेस है, अ, उसके ऊपर जो आकर मैग्मा ठंडा होता है और सॉलिडिफाई होता है सरफेस पर आकर, उसे हम लोग कहते हैं एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक, बाहरी आग्नेय चट्टान, ठीक है ना। ये कैसे होता है आगे हम लोग इसको एक, हम्म, यहाँ पर देखते हैं। और दूसरा है इंट्रूसिव इग्नियस रॉक्स। तो पहले इसको पढ़ लेते हैं और फिर हम लोग इसको समझेंगे कि एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक कैसे बनता है और इंट्रूसिव इग्नियस रॉक कैसे बनता है। एक्सट्रूसिव और इंट्रूसिव को समझते हैं। तो देखिए एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक जो होता है कब बनता है, जब मैग्मा, मैग्मा आपको पता है ना, जो रॉक्स मोल्टेन अवस्था में होते हैं, मोल्टेन स्टेट में होते हैं, वो जब कूल होता है कहाँ और सॉलिडिफाइड होता है कहाँ पर आकर, सरफेस पर पहुंचकर, ठीक है ना, सरफेस, अर्थ का जो सरफेस होता है उसके ऊपर पहुंचकर अगर जो मैग्मा है वो सॉलिडिफाइड होता है तो जो रॉक्स बनते हैं उसे कहते हैं एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक। और देखिए जो मैग्मा है reaches the surface is known as lava. जैसे ही सरफेस पर मैग्मा आएगा ना, वो लावा के रूप में जाना जाने लगता है। अब देखिए लावा और मैग्मा में यहाँ पर आपको अंतर इतना ही पता होना चाहिए, ज़्यादा कन्फ्यूजन, कन्फ्यूजियस वर्ड नहीं है, बस आपको समझना है कि जो मैग्मा होता है, ठीक है ना, वो जैसे ही, अ, अर्थ के सरफेस के नीचे रहेगा तो वो मैग्मा होगा, और अर्थ के सरफेस के जैसे ही ऊपर आ जाएगा वो क्या हो जाएगा, वो लावा कहलाएगा। क्लियर है। अब देखिए as the lava cools and solidified rapidly on the surface the mineral present in the form very small crystals. तो क्या होता है कि जो लावा है वो कूल और सॉलिडिफाइड होना शुरू होता है बहुत ही तेज़ी से अर्थ के सरफेस पर। सो जो मिनरल होते हैं इसके अंदर प्रेजेंट, ये फॉर्म करने लगते हैं स्मॉल क्रिस्टल्स को, ठीक है ना।
अब देखिए रॉक्स जो है फॉर्म करता है in, in this man, uh, manner have a fine grained texture due to the presence of these tiny crystals. तो इससे क्या होता है, जो रॉक्स होता है इस तरीके से काफ़ी फाइन ग्रेन्ड टेक्सचर्स बनाते हैं। क्यों? क्योंकि ये फाइन, अ, ये जो टीनी क्रिस्टल्स होते हैं उसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, और जो टेक्सचर होते हैं जिनकी बनावट होती है वो विजिबल नहीं होती है नेक्ड आइज से। और बेसाल्ट, एंडेसाइट, है ना, हायोलाइट और एग्जाम्पल हैं एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक के। So below the earth surface the process of cooling of magma is much slower. तो होता क्या है कि अर्थ के जो सरफेस होते हैं ना, इसके अंदर जो प्रोसेस होता है कूलिंग होने का, किसका, मैग्मा का, वो काफ़ी ज़्यादा क्या होता है, स्लो होता है, काफ़ी ज़्यादा धीमा होता है। So the slow cooling allow large, है ना, तो जो स्लो कूलिंग होता है ना वो अलाउ करता है लार्ज क्रिस्टल्स को, जो मिनरल्स के होते हैं, फॉर्म करने के लिए, है ना, crystal of minerals to form. अब क्या होता है, इग्नियस रॉक जो होता है फॉर्म होता है in this way, therefore coarse grain. तो इसके जो ग्रेन होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा कोर्स होते हैं, मोटे होते हैं, ठीक है ना। इसकी जो लाइनिंग होती है ना, आगे हम लोग देखेंगे वो क्या होते हैं, कोर्स ग्रेन होते हैं। So they are known as intrusive igneous rock, ठीक है। इसके जो एग्जाम्पल होते होते हैं ग्रेनाइट और गैब्रो, ठीक है ना। गैब्रो जो है वो एक एग्जाम्पल होता है ऐसे ही रॉक्स के। गैब्रो एक काले, काले तरह का पत्थर होता है, उसे कहते हैं। क्लियर है। अब यहाँ पर हम लोग एक डायग्राम के जरिए ये देखेंगे कि किस तरह से इंट्रूसिव और एक्सट्रूसिव रॉक्स का फॉर्मेशन होता है। क्लियर है। अब देखिए यहाँ पर आपको एक डायग्राम दिख रहा होगा, फिगर 1.3 है, जिसमें दिया गया है formation of extrusive and intrusive igneous rock, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर देखिए क्या है कि ये मैग्मा है, और ये जो यहाँ पर मैग्मा आपको दिख रहा है, ये मैग्मा बिना अर्थ के जैसे ही सरफेस पर आ जाता है, ऊपर आ जाता है फॉल्ट्स के जरिए, जो दरारें होती हैं उसके जरिए, और ऊपर आकर सॉलिफाइड होना शुरू हो जाता है, कूल होकर सॉलिफाइड हो जाता है, और उससे जो रॉक का निर्माण होता है उसे कहते हैं एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक। मतलब अर्थ के सरफेस से बाहर आ गया, अर्थ के मतलब सरफेस से जो नीचे जो मैग्मा जमा था वो बाहर आकर लावा बना, ठीक है ना, और ऊपर क्या हो गया, सॉलिफाइड हो गया, तो उसे हम क्या कहेंगे, एक्सट्रूसिव रॉक कहेंगे, एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक कहेंगे, ठीक है ना। यानी यही जो मैग्मा है ये जमीन के नीचे है, है ना, बिलो the C, a, earth surface है, तो ये यहाँ पर मैग्मा कहलाता है। और यही मैग्मा जब बाहर आ जाएगा, अर्थ के सरफेस पर आ जाएगा, तो वो लावा बन जाता है, ठीक है। और वही लावा जो होते हैं जब कूल हो जाते हैं, काफ़ी ज़्यादा ठंडे हो जाते हैं और सॉलिफाइज हो जाते हैं, तब जाकर जो रॉक का फॉर्मेशन होता है वो होता है एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक। और वही लाभ मैग्मा जो है वो ठंडा होना शुरू हो जाता है अर्थ के सरफेस के नीचे ही, deep below the earth surface, ठीक है ना। और जब वो क्या होना शुरू हो जाता है, ठंडा होना शुरू हो जाता है और वहां पर ही धीरे धीरे वो सॉलिड हो जाता है। हालांकि ये जो प्रोसेस होती है ये काफी ज्यादा स्लो होती है, ठीक है ना। तो वहां पे अगर हो जाता है तो वहां पे जो रॉक का फॉर्मेशन होगा उसे हम लोग कहेंगे इंट्रूसिव इग्नियस रॉक। क्लियर है? यहाँ पर आपको कुछ एग्जाम्पल दिख रहे हैं इग्नियस रॉक के, ठीक है, जिनमें एंडेसाइट है, बेसाल्ट है, डायोराइट है, गैब्रो जो है, यहाँ पर एक पिक्चर दिख रहा है गैब्रो का, ठीक है ना, ग्रेनाइट है, ऑब्सिडियन है, पैगमेटाइट है, पेरिडोटाइट है, पमिश है, है ना, उसके बाद रायोलाइट है, स्कोरिया है, टफ है। तो ये सारे एग्जाम्पल्स जो हैं ये इग्नियस रॉक के ही हैं, जिनमें एक्सट्रूसिव और इंट्रूसिव दोनों रॉक्स के एग्जाम्पल यहाँ पर दिए हुए हैं, ठीक है। अब देखते हैं सेडिमेंट्री रॉक को। सेडिमेंट्री रॉक को हिंदी में कहते हैं परतदार चट्टान, परतदार, ठीक है ना। परतदार इसलिए कहते हैं क्योंकि इस पर काफ़ी ज़्यादा लेयर्स से बना होता है, इस पर काफ़ी ज़्यादा लेयर्स होते हैं, है ना, अलग-अलग मिनरल्स के लेयर्स होते हैं, तब जाकर इस रॉक का क्या होता है, फॉर्मेशन होता है। क्लियर है? जैसे देखिए, running water, wind, moving ice carry a small particles of rock and when these rock particles are deposited on land or in the beds of oceans or rivers, they are called sediments. तो होता क्या है, जो रनिंग वाटर होते हैं, जो विंड होता है, जो मूविंग आइस होता है, ये सब क्या करते हैं, कैरी करके लाते हैं पार्टिकल्स के। किसके पार्टिकल्स? रॉक पार्टिकल्स को। और यही रॉक पार्टिकल्स जब डिपॉजिट हो जाता है, यानी एक जगह इकट्ठा हो जाता है, या तो लैंड के सरफेस पे या इवन, अ, जो ओशन होते हैं ना, उसके समुद्र के निचली तलों पे, है ना, जो सी बेड होता है, ओशन बेड होते हैं, वहां पर, या रिवर्स के जो नीचे वाला जो सरफेस होता है पानी के नीचे, वहां पर जब जमा हो जाते हैं तो ये क्या कहलाते हैं, सेडिमेंट कहलाते हैं। और सेडिमेंट जो होते हैं, जो डिपॉजिटेड होते हैं लेयर्स में, जो धीरे धीरे ये समय के साथ हार्डन होना शुरू होते हैं, काफ़ी ज़्यादा कठोर बनना जब ये शुरू होते हैं बहुत सालों के बाद, है ना, क्योंकि जो लेयर्स है, लेयर्स के ऊपर लेयर्स जो पड़ना शुरू होता है, जिससे क्या होता है, वेट जो पड़ता है, जो वजन पड़ता है, है ना। So present of cementing material जैसे लाइम वगैरह जो होता है, इसके कारण ये क्या होता है, when the layers are formed under water the weight of water also help in hardening. तो क्या होता है कि जब पानी के नीचे ये जो सेडिमेंट्स होते हैं, इसके ऊपर जो वाटर का प्रेशर बनता है, ये प्रेशर बनाकर क्या करते हैं, धीरे धीरे उस सेडिमेंट्स को काफ़ी हद तक सॉलिड कर देते हैं। और इस तरह से जो रॉक बनता है डिपोजिशन के द्वारा, हार्ड होने के द्वारा सेडिमेंट से, यही क्या कहलाते हैं, सेडिमेंट्री रॉक्स कहलाते हैं, यही कहलाते हैं परतदार चट्टान, ठीक है ना। तो जो रॉक्स होते हैं ये फॉर्म्ड होते हैं deposition and hardening of layers of sediments. वही सेडिमेंट के जो लेयर होते हैं ना, उस वही जब हार्ड हो जाते हैं और उससे जो रॉक बनता है उस रॉक को कहते हैं सेडिमेंट्री रॉक्स, ठीक है। अब देखिए such rocks are usually made up of layers of different composition. तो इस तरह के जो रॉक्स होते हैं वो मेनली बने होते हैं डिफरेंट लेयर्स ऑफ कंपोजिशन से, है ना। देखिए sand stone, lime stone, silt, gravel, clay, है ना, कॉन्ग्लोमरेट आर एग्जाम्पल होते हैं सेडिमेंट्री रॉक्स के, ठीक है ना। तो ये सब क्या है, एग्जाम्पल है सेडिमेंट्री रॉक्स के। यहाँ पर एक पिक्चर आपको दिख रहा होगा, इस पिक्चर में आप क्लियरली ये देख सकते हो कि डिफरेंट लेयर्स हैं। देखिए अलग-अलग कलर की लेयर्स है, है ना। और ये क्या होता है, ये धीरे-धीरे जमे हैं और सालों लगते हैं इसको बनने में, हजारों साल लग जाते हैं, तब जाके ये ज-, इसका फॉर्मेशन होता है। यहाँ पर अलग-अलग लेयर्स आपको दिख रहा होगा। आपको और बेहतर से समझने के लिए मैं एक और पिक्चर यहाँ पर प्रोवाइड कर दे रहा हूँ। ये देखिए, ये पिक्चर देखकर आपको दिख रहा होगा कि ये अलग-अलग लेयर्स जो हैं इस पर जमा हुए होंगे और धीरे-धीरे जब ये सॉलिड हो गया होगा तो फाइनली जाके कौन सा रॉक बना, तो यही बना सेडिमेंट्री रॉक्स, ठीक है, सेडिमेंट्री रॉक्स बना। क्लियर है। अब देखिए कोल जो होते हैं, क्या होते हैं कोल, कोल आपको पता है कोयला, है ना, ये भी एक सेडिमेंट्री रॉक होता है, लेकिन दूसरे सेडिमेंट्री, अ, सेडिमेंट्री रॉक की तरह ये कोल जो होते हैं, जो आज के दौर में हम लोग देखते हैं, ये फॉर्म्ड हुआ है किसके जरिए, ऑर्गेनिज्म के जरिए। जो रिमेन्स होते हैं ना ऑर्गेनिज्म के, जो अवशेष होते हैं जीवों के, मेनली प्लांट्स, है ना, जो समय के साथ क्या हो जाते हैं, दफन हो जाते हैं अदर सेडिमेंट के साथ, और ये मिलियंस ऑफ ईयर पहले जो दफन हो गए थे, है ना। सो हाई प्रेशर और टेम्परेचर के कारण अंडर दी अर्थ सरफेस ये कन्वर्ट हो जाते हैं रिमेन्स में, है ना। रिमेन्स जो होते हैं इसके कन्वर्ट हो जाते हैं मेनली कार्बन में, है ना, और जो कि मेन कंस्टिट्यूएंट्स होता है कोल का, है ना। कोल में कार्बन क्या होता है, उसका मेन कंस्टिट्यूएंट होता है, जिससे कोल का निर्माण होता है, और तब जाके ये हजारों सालों में ये जो, अ, मरे हुए प्लांट्स होते हैं, है ना, जो दफन हुए प्लांट्स होते हैं, वो जाकर क्या बनाते हैं, कोल बनाते हैं, ठीक है ना।
अब देखिए पेट्रोलियम जो है वो भी कहाँ पे बनता है, वो भी बनता है सेडिमेंट्री रॉक में ही है। क्लियर है? So petroleum has been formed by the decay of plant and animals remains that were buried with buried sorry buried with sediments millions of year ago, है ना। तो क्या होता है कि जो आज से लाखों साल पहले क्या हुआ था कि जो प्लांट्स है वो डिके किया, डिके का मतलब आपको पता है सड़ा गला, है ना। उसके अलावा जो एनिमल्स का रिमेन्स था ये सब, तो यही सब जो सेडिमेंट थे वो आज से जो लाखों साल पहले दफन हुए थे उसी से क्या बनता है, पेट्रोलियम वगैरह बनता है, ठीक है ना। जो रिमेन्स है प्लांट्स के एनिमल्स के वो ट्रैप हो जाते हैं लेयर्स में, है ना। और यही लेयर्स जो होता है, यही जो चीज़ें होती हैं वो क्या कहलाती हैं, फॉसिल्स कहलाती हैं, ठीक है ना। जीवाश्म, फॉसिल्स को हिंदी में कहते हैं जीवाश्म, जिनमें जीवों का क्या हो, अंश हो। हेंस पेट्रोलियम और कोल जो होते हैं वो क्या होते हैं, फॉसिल फ्यूल्स होते हैं, यानी ये फॉसिल से बने हुए क्या होते हैं, फ्यूल्स होते हैं। So that's why they are known as fossil fuels. Now this is the third types of rocks, that is metamorphic rocks. Okay, so the word metamorphosis means change of form. So क्या मतलब होता है मेटामॉर्फिस का? मेटामॉर्फिस को इन हिंदी हम लोग कहते हैं परिवर्तित चट्टान, ठीक है ना, परिवर्तित चट्टान कहते हैं, ठीक है ना। तो ये जो मेटामॉर्फिस का मतलब होता है चेंज ऑफ फॉर्म, यानी इसके रूप का क्या होना, परिवर्तन होना। So igneous and sedimentary rocks change their form under very high temperature और pressure, such change rocks are known as metamorphic rocks. समझ रहे हैं? यानी जो इग्नियस रॉक होता है, है ना, और मेनली जो सेडिमेंट्री रॉक्स होते हैं, इनके जो फॉर्म चेंज होते हैं किसके चलते, हाई टेम्परेचर या प्रेशर के चलते के कारण से, तो ये जो चेंजेस होते हैं, चेंज रॉक जो होते हैं, यही क्या कहलाते हैं, मेटामॉर्फिक रॉक्स कहलाते हैं, ठीक है। So metamorphic rocks are usually very hard. तो मेटामॉर्फिक रॉक्स जो होता है वो क्या होता है, आमतौर पर काफी ज्यादा हाइट होता है। कुछ कॉमन एग्जांपल है इस रॉक के, मार्बल जो कि लाइमस्टोन से बना है, स्लेट जो बना है सिल से, और क्वार्टरजाइट जो होता है जो बना है सैंडस्टोन से, ठीक है। अब यहाँ पर एक पिक्चर यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, देखिए यहाँ पर सल है, स्लेट बनता है, फाइलाइट बनता है, और इस तरह से जो है कि अलग-अलग आपको दिख रहा होगा कि जैसे जैसे मेटामॉर्फिज्म प्रेशर के कारण ये सब चेंज होता है, वैसे वैसे इसका जो फॉर्मेशन है वो ज़्यादा सॉलिडिफाइड होकर बनना शुरू होता है। इस तरह से मेटामॉर्फिक रॉक्स का निर्माण होता है। अब देखिए rocks undergo a cycle of transformation. तो रॉक जो है वो जाता है एक साइकिल ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन की तरफ, है ना, जिसे अक्सर क्या कहा जाता है, रॉक साइकिल कहा जाता है, ठीक है। सो मैग्मा राइज करता है from depth below the earth surface, produce करता है इग्नियस रॉक को, जो पिछले कुछ पहले पहले हम लोग पढ़े हैं, है ना, इग्नियस रॉक को। और जो ब्रेकिंग डाउन होता है डिफरेंट टाइप ऑफ रॉक्स को, वो प्रोड्यूस करता है सेडिमेंट्स, और सेडिमेंट से क्या बनता है, सेडिमेंट्री रॉक्स बनते हैं। एक्सट्रीम हीट और प्रेशर के चलते इग्नियस और सेडिमेंट्री रॉक्स जो होते हैं वो फॉर्म करता है मेटामॉर्फिक रॉक्स को। और जो वेन रॉक्स जो होते हैं वो मेल्टेड होते हैं किसके द्वारा, बाय हीट, न्यू मैग्मा, इससे क्या होता है, फॉर्म्ड होता है, ठीक है। तो जब सेडिमेंट्री और इग्नियस रॉक काफी हद तक हीट होते हैं, एक्सट्रीम हीट होते हैं ना, और प्रेशर से, तो हो सकता है कि जब ये करते हैं तो न्यू तरह का मैग्मा का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग एक रॉक साइकिल को देखेंगे, किस तरह से रॉक साइकिल है, है ना। अब देखिए यहाँ पर क्या है, ये है मैग्मा अर्थ सरफेस के नीचे। जब ये क्या होगा ना, कूल और हार्ड होगा तो क्या बनाएगा, ये बनाएगा इग्नियस रॉक, क्लियर है। और ये इग्नियस रॉक जब ब्रेकिंग डाउन होगा और ट्रांसपोर्टेट ट्रांसपोर्ट होगा और इसका डिपोजिशन होगा कहीं पे, या तो ऑन the earth surface या, या इवन रिवर्स में या ओशन बेड्स में, तो वहाँ पर ये जो सेडिमेंट्स हैं वो धीरे-धीरे क्या होंगे, जब हार्ड और कंप्रेस्ड होंगे तब जाके कौन सा रॉक बनाएँगे, सेडिमेंट्री रॉक्स बनाएँगे, क्लियर है। और ये सेडिमेंट्री रॉक्स जब हीट और प्रेशर इस पर ज्यादा पड़ेगा तब जाकर ये क्या बनेगा, ये बनेगा मेटामॉर्फिक रॉक्स। और वही मेटामॉर्फिक रॉक्स को अगर हम मेल्ट कर देंगे तो फिर से क्या बन जाएगा, मैग्मा बन जाएगा, ठीक है ना। उसको पिघला देंगे तो क्या बन जाएगा, मैग्मा बन जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ से या मेटामॉर्फिक रॉक को हम ब्रेक डाउन करके ट्रांसपोर्ट और डिपॉजिट कर दे कहीं एक जगह पर, तो फिर ये क्या हो जाएगा, सेडिमेंट्स कहलाएगा। और ये सेडिमेंट फिर वो भी कंप्रेस्ड होगा तो सेडिमेंट्री, या इवन सेडिमेंट्री रॉक्स अगर टूट जाता है और उसे ट्रांसपोर्ट कर देते हैं कहीं एक जगह पर तो वो क्या कहलाएगा, सेडिमेंट्स कहलाएगा, क्लियर है। उसी तरह से यहाँ पर आपने देखा कि किस तरह से ये जो रॉक साइकिल है वो चलता है। In the next video lecture we will discuss about development of landforms. Okay, so development of landforms में हम लोग मेनली पढ़ेंगे मेजर लैंडफॉर्म्स के बारे में, जिसमें वोल्केनो वगैरह शामिल होगा। और उसके अलावा हम लोग देखेंगे कि वोल्केनो कैसे होता है, क्यों होता है और क्या-क्या वोल्केनिक टर्म्स होते हैं उसको पढ़ेंगे। वोल्केनिक आइलैंड्स क्या होता है, टेक्टोनिक प्रोसेस को हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है ना। और इसके अलावा अर्थक्वेक को मेजर कैसे किया जा सकता है, तो ये सब हम लोग नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में पढ़ेंगे। So thank you so much for watching this video. Stay home, stay safe. Thank you.